अदिन आदे नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से में सवागत करता हूं आपका हमारी यूनिक आऊंलाइन गुरू चरलं में जैसा कि मित्रों हम लोग बात कर रहे हैं लूप कंट्रोल स्टेट्मेंट की सिरीज में बात कर रहे हैं तो मैंने देख लिया है कि ब्रिक स्टेट्मेंट क्या होता है और हमारा पास स्टेट्मेंट की बात अब हम लोग करने वाले हैं दोस्तों तो हम लोग देखेंगे इस व दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं past statement की बात कर रहे हैं तो मैंने एप एप एक शोटा सब डिफिनीशन लिख रखा है आप लोग देख लिजे यहां पे की past statement की बात करें as the same suggest past statement simply does nothing the past statement in the python ठीक है इस यूज वन स्टेटमेंट इस्रेक्वार्ट वाहर्ट आप but you do not want to command our code to execute, it will null operation as nothing will happen, this execute x का मतलब क्या हुआ, कि ये null statement होता है, पहली बात execute होता है, तो कुछ नहीं होता, मतलब क्या हुआ, कि ये pass कर देगा, जैसे मैंने कोई भी value अगर दी है, तो वो क्या करेगा, उस value को वहाँ पे pass कर देगा दोस्तों, यानि मतलब ना तो break करेगा, ना continue करेगा, क्या करेगा, उसको jump कर देगा, यानि pass कर देगा, pass मतलब वहाँ रुकेगा नहीं, वहाँ से क्या करेगा, उसको pass कर देगा, यानि bypass, आप लोगों सुना होगा, कि अगर एक road नहीं जाते, करेगा, लाश्ट में क्या करेगा, और फिर लास्ट में कैसे करें दोस्तो goodby print कर दोस देखते हैं हम लोग किया print करता है इसमें जैसे ही मैंने इसका execute किया यहांपे देखे print कर दिया siya depends value ने कि को क्या कर दिया this is pass value इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ कि यह हमारा pass value काम कर रören और बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है तो यह होता है पास वैलू मतलब क्या हुआ कि बीच में कोई भी वैलू को अगर हमें पास कर देना दिखाना पास वैलू कैसे काम कर रहा है तो exactly हम लोग देख सकते हैं जान सकते हैं समस्झ सकते हैं पूरा मैंने आप लोग को बता झाल